डेटा क्या rahul gandhi जी के घर में पड़ा हुआ है?
ठीक है, सुनील यादव, सुनील यादव आएँगे, सुनील यादव अभी तक नहीं बोले हैं।
डेटा लाके दीजिए, तेलंगाना में करा लीजिए, आंध्रा में जी।
ओके सुनील यादव, हलवा बट रहा है, सब अपने परिवारों में हलवा बांट रहे हैं, मोदी जी पूरे देश में हलवा बांट रहे हैं, rahul जी अपने परिवार में बांट रहे हैं, जेडीयू कह रही है, अखिलेश जी अपने परिवार में बांट रहे हैं।
नहीं, मोदी rahul जी ने तो दिया।
जी एक, एक second, you made your point sir, you made your point, let Sunil Yadav respond. Sunil ji,
देखिए अमीश भाई, जिनको बड़ी संख्या में हलवा मिल गया है वो तो मोदी जी के गुणगान करेंगे, उनकी मजबूरी है, मुझे उनको कुछ नहीं कहना। मैं पूरी डिबेट में आपका एक सवाल था कि आप कह रहे हैं कि rahul gandhi जी क्या बोलना चाह रहे हैं ये समझा नहीं पा रहे हैं। तो हमारे इधर गांव में कहावत है कि जगाया,
मैंने ये नहीं बोला वो समझा नहीं पा रहे हैं, मैं कह रहा हूं उसको समझाइए rahul जी क्या चाहते हैं।
अच्छा हम समझा रहे हैं।
जी समझाइए
हमारे इधर एक कहावत है अमीश भाई,
जी,
जगाया उसे जा सकता है जो सो रहा हो, जो सोने का ड्रामा कर रहा है उसे कोई जगा नहीं सकता है।
बिल्कुल।
जाति जनगणना इस देश का हर व्यक्ति समझ रहा है कि अगर जाति जनगणना हो जाए तो देश बदल जाएगा, देश की तकदीर बदल जाएगी, पिछड़ों की तकदीर बदल जाएगी, दलितों की बदल जाएगी, आदिवासियों की बदल जाएगी। लेकिन पता नहीं क्यों लोग समझना नहीं चाहते हैं। आपको लगता है जिस दिन इस देश में जाति जनगणना हो गई उस दिन जो आज खोजा जा रहा है कि कोई ओबीसी एससी है या नहीं है, खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप दिखाई देगा। आपकी स्टूडियो में दिखाई देगा, प्राइवेट कंपनी में दिखाई देगा, सरकारी नौकरियों में दिखाई देगा। आप जहां देखोगे वहां पिछड़ा, दलित, आदिवासी, अगड़ा, अल्पसंख्यक, मुसलमान सब दिखाई देंगे। उनको समझ में आ जाना चाहिए कि उनकी कितनी संख्या है, उनकी आबादी क्या है, वो क्या रिजर्व करते हैं। एक दूसरी बात, उन्होंने एक बात बिल्कुल साफ-साफ कही कि भाई सरकार चक्रव्यूह रच रही है, और उन्होंने तुलना की कि ये चक्रव्यूह रचा गया था महाभारत में। उन सात लोगों के छह लोगों के नाम तो गिना दिए कि उसमें द्रोणाचार्य थे, कर्ण थे, कृपाचार्य थे, कृतवर्मा थे, अश्वत्थामा थे, शकुनी थे। तो हम तो भारतीय जनता पार्टी के नेता से पूछना चाहेंगे जो प्रवक्ता बैठे हैं कि हमको केवल इतना बता दीजिए जो rahul gandhi जी बोल रहे हैं उन छह लोगों में शकुनी कौन है। और इन्होंने कहा कि प्रमोशन में आरक्षण का विरोध समाजवादी पार्टी ने किया। समाजवादी पार्टी ने कई बार इस गलती को स्वीकार किया है और स्वीकार करके पीडीए के रास्ते पर हैं। पीडीए के रास्ते पर उन सब गलतियों को स्वीकार करके और खत्म करके हैं कि हमको पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक, मुसलमान के जो हक हकूक हैं, जो शोषित, पीड़ित, वंचित लोग हैं, उनकी लड़ाई लड़नी। इन्होंने एक सवाल और क्या किया कि देखिए पीडीए वाले लोगों ने नेता प्रतिपक्ष किसको बना दिया। आप अमीश भाई जब समाजवादी आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे या पिछड़े, वंचित, शोषित, पीड़ित लोगों की आवाज हमेशा अगड़ों ने उठाया है। गांधी जी रहे हों, लोहिया जी रहे हों, वीपी सिंह जी रहे हों, चंद्रशेखर सिंह जी रहे हों, आचार्य नरेंद्र देव जी रहे हों, कपिल देव सिंह जी रहे हों, ब्रजभूषण तिवारी जी रहे हों, मोहन सिंह जी रहे हों या जनेश्वर मिश्रा जी रहे हों, ये समाजवादी पुरोधा हैं।
जी, पॉइंट है। जी बिल्कुल, बिल्कुल, ये समाजवादी पुरोधा, इनसे कोई इनकार नहीं कर सकता।
हम इन्हीं की विचारधारा पे आगे चल रहे हैं। और माता प्रसाद पांडे जी ने
अब मुझे भी इतनी
लेकिन लेकिन rahul, rahul कहना क्या चाहते हैं, rahul करना क्या
क्या कहा?
मुझे भी फुर्सत से टाइम दीजिए।
चाहते हैं, इस पर इसका जवाब, इसके जवाब का मैं इंतजार जरूर
अब
देखिए, देखिए अमीश भाई,
करूंगा। एक सेकेंड,
अब मुझे भी थोड़ा
अमीश भाई, देखिए
एक सेकेंड, अब आपने,
फुर्सत से बोलने दीजिए।
अमीश भाई, एक, एक
अब आपने, अब आपने बोला, आपने लंबा बोला, आपने लंबा बोला, उसके बाद उस, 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 उसके बाद एक पचास सेकेंड आपके हैं शहजाद, फिफ्टी सेकेंड्स।
काफी लंबा बोला, अब थोड़ा सुनने का भी धैर्य रखिए। हाँ, साजन जी ने कहा, साजन जी ने कहा हम बिल्कुल अपनी गलती स्वीकारते हैं कि देखिए हमने जिस प्रकार से रिजर्वेशन प्रमोशन का विरोध किया था, अच्छी बात है, मुलायम सिंह यादव जी ने गलती की थी, ये साजन जी ने माना, अच्छी बात है। पर ये तो माने rahul gandhi कि मेरे पूर्वज नेहरू ने कास्ट सेंसस रोककर गलती की थी 1951 में, मेरे पूर्वज इंदिरा जी ने मंडल का विरोध करके गलती की थी, मेरे पूर्वज मेरे पिता राजीव जिनके नाम का मतलब वैसे कमल है, उन्होंने तो खड़े होकर कहा कि विभाजन कर देगा मंडल। मेरे पूर्वजों के अलावा मेरी ये हरकत है कि आज की तारीख में चौदह हजार करोड़ एससी एसटी का आज की तारीख में पीडीए इंडी की सरकार कर्नाटका में है, वहां से ट्रांसफर करके किसके खाते में हलवा खाने के लिए दे दिया, कोई जवाब नहीं। आज की तारीख में तेलंगाना में बाईस हजार करोड़ का एससी का बजट घटकर सात हजार करोड़ हुआ है। अब बताइए कौन हलवा खा रहा है वहां पर। उसके अलावा मैं आपसे केवल इतना पूछना चाहता हूं कि आज आपने किसानों की भी बड़ी बात की, किसानों की बात की तो जरा एक बार बता दीजिए कि एमएसपी एमएसपी करने वाले पंजाब में ये देखिए एमएसपी दी नहीं गई मूंग किसानों को, वादा करने के बाद नहीं दिया गया वहां की राज्य सरकार के बारे, कुछ बोला नहीं।
लेकिन लेकिन आप, आप बार बार एक ही बोलते, आप, आप लोग एक, एक सेकंड, मेरा सवाल है, आप आ, एक बार एक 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 शहजाद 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 एक एक, एक सेकंड शहजाद शहजाद, आप लोग बोलते हैं कि कर्नाटक में इनकी सरकार नहीं कर रही है, इनकी सरकार कि किसी और पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार है, वहां पर किसानों को राहत नहीं दे रही है।
आ, एक सेकेंड, बारह सौ किसानों ने आत्महत्या कर दी, उसके बारे में बोल दीजिए कर्नाटका में कुछ शब्द नहीं बोलेंगे।
लेकिन आप तो कहते हैं कि आप सब इन पार्टियों से बेहतर है, वो नहीं कर रहे हैं तो आप उस ट्रेंड को तो फॉलो नहीं करेंगे, आप तो करना चाहेंगे।
हाँ बिल्कुल, हम तो कर ही रहे हैं मान्यवर। मैं आपको बताता हूं, हमने जो चावल और गेहूं इन दोनों पे इन्होंने तीन लाख करोड़ यूपीए में एमएसपी दिया था, हमने बढ़ाकर ग्यारह लाख करोड़ दिया।
जी,
इनके समय पर एग्रीकल्चर बजट पच्चीस हजार करोड़ था, आज एक लाख पच्चीस हजार करोड़ है।
क्या मेरा मेरा बड़ा स्पष्ट सवाल है, क्या न rahul gandhi नैरेटिव बिल्डिंग की एक पॉलिटिकल गेम खेल रहे हैं और उस गेम में आप पीछे हो रहे हैं?
अमीश जी,
आखिरी
नैरेटिव, मेरा सवाल बड़ा, एक एक सेकंड, एक सेकंड,
अमीश जी,
देखिए,
वो मेरा सवाल बड़ा डायरेक्ट है और देखिए उसके अंदर आप एक पूरा ऑपोजिशन एक तरफ है, rahul gandhi एक तरफ है, ऑपोजिशन का चेहरा rahul gandhi है आज की तारीख के अंदर।
अमीश जी,
देखिए यदि झूठ फैलाकर भ्रम फै झूठ और भ्रम की राजनीति में यदि वो कहते कि मैं अखिलेश जी से ममता जी से आगे हूं तो होने दीजिए, परंतु झूठ ज्यादा देर टिकता नहीं है, एक गुब्बारे की तरह फूट जाता है।
He is way ahead than Mamata Banerjee.
मैं आपको उसका गुब्बारे का उदाहरण दिखाता हूं। आज सभी लोग साथ में बैठे हैं, जामिया और एएमयू में एससी एसटी रिजर्वेशन रोक दिया गया, अब बोल दे इनमें से, अभी ये सुप्रीम कोर्ट में मामला हम ले गए, पर बोल दे कि ये साथ में इसके साथ है, एससी एसटी को मिले रिजर्वेशन।
ठीक है, ओके, सुनील सु, सु, सुनील यादव, ये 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 सवाल बड़ा स्पष्ट है,
बोलिए एक बार।
जी जी
आपका इस पर क्या कहना है, आपके विचार क्या है? 40 सेकंड आपके, अब आप नहीं बोलेंगे सजा।
जी जी, अरे ठीक बात, ठीक बात। देखो, मैं तो bjp के सम्मानित प्रवक्ता से केवल यही जानना चाह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी जाति जनगणना कराएगी कि नहीं कराएगी। और एक बात अमीश भाई आपके कार्यक्रम में कह रहा हूं, यही मोदी सरकार ने अगर 26 में इस देश में जाति जनगणना नहीं कराई तो 26 में ये सरकार गिर जाएगी, क्योंकि गणना तो करानी है, क्योंकि उसके बाद परिसीमन होना है। तो अब यह सरकार गणना कराएगी या जाति जनगणना कराएगी? अगर ये गणना कराएंगे तो परिसीमन तक ये सरकार में नहीं रहेंगे, अगर जाति जनगणना कराएंगे तो हम इनका स्वागत करेंगे। फिर महिला बिल में ये ओबीसी को आरक्षण देंगे या नहीं देंगे, ये इनसे
तो फिर अगर जातीय जनगणना करा लेंगे तो सरकार में रहेंगे, फिर आप ये कहना चाह रहे हैं।
नहीं, नहीं सरकार नहीं, हम सरकार को बधाई देंगे। बधाई देना और साथ रहना दोनों अलग बात है। अगर सरकार कोई अच्छा काम करेगी तो क्या बधाई भी नहीं देंगे?
लेकिन इसको इसको एक अलग भाषा के अंदर, देखिए सुनील यादव, आप आप बड़े परिपक्व नेता हैं, आप बड़े परिपक्व नेता हैं, इसको एक भाषा के अंदर जिस तरह जिस तरीके से rahul जी ने बोला और जिस तरीके से सदन में बात हुई, और एक वर्ग ये भी कह रहा है बड़ा कि ये उकसाना है, ये समाज को उकसाना भी होता है, तो क्या आपको लगता नहीं है कि अगर उत्तेजित और उकसाया जाएगा, एक तरफ तो आप जाति में बांटेंगे और दूसरी तरफ आप एक मुश्त की बात करेंगे, तो कैसे काम चलेगा?
अगर bjp, अगर bjp जाति जनगणना करा करके और जिस नहीं, नहीं, दे-, देखिए, देखिए अमीश जी, अच्छा बताइए गणना में क्या होता है?
होता ही है ये।
आप, आपके घर सब गिनती होती है ना, तो उसी में एक कॉलम बढ़ना है केवल कि आप किस जाति के हैं और जाति से क्या परहेज है। अगर बिना जाने आ, आज जिस हलवे की बात हो रही है, अगर इस देश की सरकार को मालूम होता इस किस राज्य में कितने पिछड़े, कितने दलित, कितने आदिवासी, कितनी महिलाएं गरीब और कितने अशिक्षित लोग हैं, तो ये हलवा उस हिसाब से बढ़ता।
जी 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 ठीक है, क्या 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 पॉलिटिकली, क्या मैं मैं मेरा ये सवाल आप एनडीए से है समूचे, क्या पॉलिटिकली ट्रैप कर रहा है ऑपोजिशन आपको?
इस हिसाब से नहीं बढ़ता कि बैसाखी वाले लोगों को दे दो और अपनी सरकार बचा लो।
कोई ट्रैप नहीं हो रहा है, मैं आपको बताता हूं क्यों।
क्योंकि आपकी एक सरकार बिहार में करवा चुकी है, इसलिए मैं बोल रहा हूं ये।
मैं तो वही कह रहा हूं कि आप देख लीजिए, ऑफिशियल स्टेटमेंट अमित शाह जी का है कि हम किसी भी जातिगत जनगणना के विरोध में नहीं है। पर मैं पूछना चाहता हूं कि पता है कौन विरोध में है? ऑफिशियल स्टेटमेंट टीएमसी। और दूसरी बात यह, डीके शिवकुमार ने ऑफिशियली अपोज किया है कर्नाटका में। अब मेरा सवाल है, जामिया एएमयू के सवाल पर तो साजन जी बहुत बड़े चतुराई से कुछ नहीं बोल पाए, एससी एसटी रिजर्वेशन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए।
ठीक है, अब अभी देंगे जवाब, ये अभी एक जवाब ले लेते हैं।
पर एक वाक्य, एक वाक्य, एक दस सेकंड, दस सेकंड, डीके शिवकुमार ने, डीके शिवकुमार ने अपोज किया कास्ट सेंसस, उसके बारे में क्या बोलोगे?
नहीं नहीं, आप एएमयू ओके, पहले पहले एएमयू पर सब, एएमयू पर जवाब।